सभी दर्शकों को जय श्री राम। इस सेशन में हम ये जानेंगे कि होलाष्टक क्या होता है। होली से पहले के 8 दिन को होलाष्टक कहते हैं, तो होलाष्टक क्या होता है, होलाष्टक में क्यों नहीं होते शुभ कार्य, क्यों ये 8 दिन अशुभ माने गए हैं, और इस वर्ष मार्च में कब से शुरू हो रहे हैं होलाष्टक, राइट। सो जैसा कि आपको नाम से प्रतीत हो रहा है, होलाष्टक शब्द का अगर हम संधि विच्छेद करें तो होली प्लस अष्टक होता है। होलाष्टक फाल्गुन शुक्ल पक्ष अष्टमी से शुरू होकर के फाल्गुन शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तक रहता है। क्योंकि ये अष्टमी तिथि से प्रारंभ होता है इसलिए भी इसे होलाष्टक कहते हैं। और ये 8 दिनों का होता है, ये 8 दिनों का होता है इसलिए भी इसको होलाष्टक कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि हमें होली आने की पूर्व सूचना होलाष्टक से प्राप्त हो जाती है। इसी दिन से होली उत्सव के साथ-साथ होलिका दहन की तैयारियां भी शुरू हो जाती हैं। जी हाँ, होलिका दहन की तैयारियां होलाष्टक के प्रथम दिन से प्रारंभ हो जाती है। होता यूं है कि होलाष्टक में जितने ग्रह होते हैं, नवग्रह की जो हम परिकल्पना करते हैं, तो नवग्रह में हम 8 ग्रह मान लें सीधे, तो होलाष्टक में नौ के नौ ग्रह जो होते हैं वो उग्र स्वभाव के हो जाते हैं। उनमें कई प्रकार के हलचल देखे गए हैं। ज्योतिष के अनुसार होलाष्टक के समय में सभी 8 ग्रह, सभी ग्रहों का स्वभाव उग्र हो जाता है। ऐसे में शुभ कार्य के लिए ग्रहों की ये स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती। इस दौरान मांगलिक कार्य करना या किसी नए काम की शुरुआत करने में से उसमें सफलता नहीं मिलने की संभावना बढ़ जाती है। तमाम तरह की रुकावटें आती हैं। इन ग्रहों के निर्बल होने से मनुष्य की निर्णय क्षमता पर भी प्रभाव पड़ता है, निर्णय क्षमता क्षीण हो जाती है। इस कारण मनुष्य अपने स्वभाव के विपरीत फैसले कर लेता है। जीवन में बीमारी, क्लेश, यहाँ तक कि अकाल मृत्यु का साया भी मंडराने लगता है इन 8 दिनों में, इन होलाष्टक पीरियड में।
जब इतना इसको अशुभ मान रहे हैं तो आखिर ऐसा क्या कारण हो सकता है कि होलाष्टक अशुभ है? ऐसा क्या कारण हो सकता है कि होलाष्टक में कोई शुभ कार्य वर्जित है? पौराणिक कथा के अनुसार ये आप सबको पता है होलिका दहन क्यों होता है, उसके बाद होली कैसे होती है। पौराणिक कथा के अनुसार होली से ठीक 8 दिन पूर्व हिरण्यकशिपु अपने बेटे प्रहलाद को विष्णु जी की भक्ति की को भंग करने के लिए कई तरीके से प्रताड़ित करना शुरू करता है। होलाष्टक के ये 8 दिन यातनाओं के दिन माने जाते हैं। कई प्रकार की यातनाएं विष्णु भक्त प्रहलाद को दी जाती है और ये जो यातनाएं दी जाती है विष्णु भक्त प्रहलाद को, इस यातनाओं को देख करके बाकी सब ग्रह जो होते हैं डिस्टर्ब हो जाते हैं, बाकी सब ग्रह क्रूर हो जाते हैं और होलाष्टक में ये ग्रह अशुभ प्रभाव डालते हैं। यही कारण है कि होलाष्टक में विवाह, मुंडन, गृह प्रवेश इत्यादि मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है। इसके परिणाम शुभ नहीं दिखाई पड़े हैं। आइए जान लेते हैं कि होलाष्टक में किस दिन कौन से ग्रह उग्र होते हैं। होलाष्टक के पहले दिन यानी अष्टमी होती है। होलाष्टक का पहला दिन अष्टमी, अष्टमी के दिन चंद्रमा उग्र होते हैं। नवमी को सूर्य उग्र हो जाते हैं, दसवीं को शनि उग्र हो जाते हैं, एकादशी को शुक्र अशुभ फल देते हैं, द्वादशी को बृहस्पति नकारात्मक प्रभाव देते हैं, त्रयोदशी को बुध उग्र हो जाते हैं, चतुर्दशी को मंगल उग्र हो जाते हैं और पूर्णिमा तिथि पर राहु ही उग्र हो जाते हैं। इसलिए इस आठ दिन को इस आठ दिन को शुभ नहीं माना जाता है और इस समय में हर प्रकार के शुभ कार्य, मांगलिक कार्य, हमारे षोड़श संस्कार जो होते हैं, सोलह संस्कार वर्जित हैं। इस वर्ष होलाष्टक 17 मार्च से शुरू होगा। 17 मार्च से प्रारंभ होकर के 24 मार्च जो पूर्णिमा है उस दिन समाप्त होगा। 17 मार्च संडे, 17 मार्च रविवार और 24 मार्च रविवार। रविवार से शुरू होकर के रविवार तक होलाष्टक है इस बार। होलाष्टकों में व्रत, पूजन, हवन किए जाते हैं।
होलाष्टक पीरियड में व्रत पूजन एवं हवन को अच्छा माना जाता है। इससे ग्रह को, जो क्रूर ग्रह हैं, उनके निगेटिव एस्पेक्ट को कम करने में मदद मिलती है, इसलिए पूजा पाठ किया जा सकता है। अपने संस्कार नहीं किए जा सकते। मुंडन, विवाह, गृह प्रवेश, ये हमारे संस्कार हैं, ये सब नहीं किए जा सकते। इन दिनों में किए गए दान से जीवन के कष्टों से मुक्ति मिलती है। होलाष्टक के दौरान विवाह, गृह प्रवेश, मुंडन, नामकरण, विद्यारंभ इत्यादि सभी मांगलिक कार्य या कोई भी नवीन कार्य प्रारंभ करना शास्त्रों के अनुसार उचित नहीं माना गया है। लेकिन इन दिनों को अशुभ मानने के पीछे धर्म ग्रंथों में दो कथाएं बताई जाती हैं। ये जो 8 दिन है वो अशुभ क्यों है, उसके पीछे दो कथाएं बताई जाती है। पहली कथा जो है, भक्ति पर आघात हुआ था, विष्णु भक्ति पर आघात हुआ था, प्रहलाद के भक्ति पर आघात हुआ था। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भक्त प्रहलाद राक्षस कुल में जन्मे थे, परंतु वे भगवान नारायण के अनन्य भक्त थे। उनके पिता हिरण्यकशिपु को उनकी ईश्वर भक्ति अच्छी नहीं लगती थी, इसलिए हिरण्यकशिपु ने प्रहलाद को अनेक प्रकार के जघन्य कष्ट दिए। मान्यता यह है कि होली से पहले के 8 दिन यानी अष्टमी से पूर्णिमा तक प्रहलाद को अत्यधिक यातनाएं दी गई, मृत्यु तुल्य यातनाएं दी गई ताकि उनके, उनका अंत हो सके। जब हिरण्यकशिपु अपने पुत्र को समझाने में सफल नहीं हुआ तो उसकी हत्या की कई प्रकार के यत्न करने लगे, और हत्या का जब भी कोई यत्न करता है तो यातनाएं तो दी जाती है। सो भक्त प्रहलाद को उन अंतिम 8 दिनों में अष्टमी से फागुन मास के शुक्ल पक्ष के अष्टमी से पूर्णिमा तक विभिन्न प्रकार की यातनाएं दी जाती हैं। पूर्णिमा के दिन क्या होता है? अंत में होलिका, जो हिरण्यकशिपु की बहन होती है, होलिका ने प्रहलाद को लेकर के अग्नि में प्रवेश किया। क्यों? क्योंकि होलिका राक्षसी को ब्रह्मदेव से वरदान प्राप्त था कि अग्नि उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, अर्थात होलिका अग्नि से जलेगी नहीं। तो ये हुआ कि होलिका तो अग्नि से नहीं जलेगी, लेकिन इसको गोद में लेकर के अगर बैठ जाए अग्नि में तो ये जल करके राख हो जाएगा, और इस तरीके से हिरण्यकशिपु के राज से विष्णु भक्त का अंत हो जाएगा। होता कुछ और है।
होलिका प्रहलाद को लेकर के अग्नि में प्रवेश करती है, लेकिन प्रहलाद बच गए और होलिका खुद ही जल गई। अर्थात ब्रह्मदेव का वो वरदान भी फेल हो गया, फ्यूटाइल हो गया। अष्टमी से पूर्णिमा तक प्रहलाद को जघन्य कष्ट दिए जाने के कारण नवग्रह भी क्रोधित हो गए। ज्योतिषीय मान्यताओं के अनुसार अब भी अष्टमी से पूर्णिमा तक नवग्रह उग्र रूप में रहते हैं। अब भी वो जो पीरियड है अष्टमी से लेकर के पूर्णिमा तक, उस अष्टमी से लेकर के पूर्णिमा तक के पीरियड में अब भी नवग्रह उग्र रहते हैं। यही वजह है कि इस अवधि में किए जाने वाले शुभ कार्यों में अमंगल होने की आशंका बनी रहती है। इन इन दिनों में निर्णय, व्यक्ति के निर्णय लेने की शक्ति कमजोर हो जाती है, इसलिए होलाष्टक में शुभ कार्यों को करने की मनाही होती है। ये था, ये थी पहली कथा, भक्ति पर आघात हुआ था। एक दूसरी कथा भी है, और दूसरी कथा जो है भगवान भोलेनाथ से जुड़ी हुई है। शिव के क्रोध से भस्म हुए थे कामदेव। जी हाँ, आपको पता होगा माता सती के यज्ञ कुंड में कूद करके अपने आप को जला देने के बाद से भगवान भोलेनाथ तपस्या में चले गए थे। कुछ समय के पश्चात हिमालय पुत्री पार्वती का अवतरण होता है और हिमालय पुत्री पार्वती ये चाहती थी कि उनका विवाह भोलेनाथ से हो, लेकिन विवाह तो तभी होगा जब तपस्या से बाहर निकलेंगे। शिव जी अपनी तपस्या में लीन थे। शिव जी को तपस्या से हटाने के लिए देवताओं के अनुरोध पर कामदेव ने अपना प्रेम का पुष्पबाण चला करके शिव जी की तपस्या को भंग कर दिया। कामदेव को देवताओं के अनुरोध पर ये काम दिया गया, ये कार्य दिया गया कि शिव जी की तपस्या को भंग कीजिए ताकि माता पार्वती का विवाह शिव जी के साथ हो सके। उससे जो पुत्र होंगे कार्तिकेय जी, उन्हीं के हाथ से तारकासुर का वध वध हो सकता है। इसलिए उनकी तपस्या को भंग करना आवश्यक था।
तो कामदेव ने अपना प्रेम का पुष्प बाण चला करके शिव जी की तपस्या को भंग कर दिया। इससे महादेव अत्यंत क्रोधित हो गए। उन्होंने अपने तीसरे नेत्र की ज्वाला से कामदेव को भस्म कर दिया। जैसे ही शिव जी की तपस्या भंग हुई, शिव जी ने अपना त्रिनेत्र, तीसरा नेत्र खोल दिया और सामने कामदेव दिखे और कामदेव भस्म हो गए। प्रेम के देवता कामदेव के भस्म होते ही सारी सृष्टि में शोक व्याप्त हो गया। अपने पति को पुनर्जीवित करने के लिए रति ने अन्य देवी देवताओं सहित महादेव से प्रार्थना की। प्रसन्न होकर के भोले भगवान ने कामदेव को पुनर्जीवन का आशीर्वाद दिया। फाल्गुन शुक्ल अष्टमी को कामदेव भस्म हो गए थे और 8 दिन पूरी लोगों ने उनकी अनुनय विनय की, तब जाकर के 8 दिन बाद महादेव से रति को उनके पुनर्जीवन का आशीर्वाद प्राप्त हुआ। अर्थात 8 दिन बाद से आशीर्वाद प्राप्त हुआ रति जी को और तब जाकर के कामदेव जी पुनर्जीवित हो पाए। इन 8 दिनों में सारी सृष्टि शोक से व्याकुल रही थी। कामदेव भस्म हो गए हैं, पुष्प प्रेम का पुष्प बाण चलाने वाले कामदेव भस्म हो गए हैं। तो पूरी सृष्टि में जो है शोक शोक व्याप्त हो गया था। और तभी से होलाष्टक के इन 8 दिनों में कोई भी शुभ कार्य संपन्न नहीं किए जाते। तो ये दो जो कथाएं हैं, ये दो कारण हैं जिससे होलाष्टक को अशुभ माना जाता है। और चूंकि होलाष्टक को अशुभ माना जाता है, यही वजह है कि होलाष्टक में 16 संस्कार समेत कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित है। पूजा पाठ हवन करना वर्जित नहीं है, ये संस्कार में नहीं आते, ये पारलौकिक कार्य माने जाते हैं। संस्कार में सिर्फ मनुष्य से संबंधित जो संस्कार हैं, 16 संस्कार, उन्हीं को गिने जाते हैं। इस वर्ष होलाष्टक 17 मार्च से 24 मार्च तक रहेंगे। 17 मार्च चौबीस दो हज़ार चौबीस से 24 मार्च 2024 तक रहेंगे। अगर धार्मिक मान्यताओं की बात किया जाए तो होलाष्टक में तो वरदान भी बेकार साबित हो जाते हैं। आपने देखा, आपने देखा ब्रह्मदेव से वरदान प्राप्त था होलिका राक्षसी को कि अग्नि उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इस होलाष्टक पीरियड में वो वरदान भी फेल हो गया, होलिका जलकर राख हो गई और प्रहलाद जी सकुशल बाहर निकल गए।
हाँ? तो पूरी सृष्टि में, पूरी सृष्टि में ये 8 दिन शुभ नहीं माने जाते हैं। तो इसलिए इस 8 दिन में कोई भी शुभ कार्य करने से हमें भी बचना चाहिए। 8 दिन बच करके और उसके बाद से बड़े धूमधाम से रस्म और रिवाज के साथ होली मनाते हैं। हम्म? होली मनाते समय भगवान भोलेनाथ का भी गीत गाया जाता है और भगवान श्री कृष्ण का भी। हम्म? तो मिलते हैं होली के रंगों के साथ, यशोदा कुंवर नंदलाल के साथ, हम्म? हरिहर बाबा के होली मिलन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय श्री राम।